Hello traders, welcome back to my channel EquityStar. Traders, आज की इस video में सबसे पहले banknifty के एनालिसिस को देखने वाले हैं, इसके बाद nifty एंड stock के एनालिसिस को देखेंगे। देखिए प्रीवियस डे के अकॉर्डिंग जैसा मैंने कहा था एग्जैक्टली कुछ मार्केट ऐसा ही किया, ठीक है। यहाँ पे ओपनिंग कैंडल यहाँ पे ओपन हुआ और फर्स्ट कैंडल ओपनिंग कैंडल इसको ब्रेकडाउन किया। अब यहाँ पे ब्रेकडाउन करने के साथ ही देखिए बहुत लोग तो यहाँ पे इस ब्रेकडाउन पे यहाँ पे इंटर कर गया होगा और ब्रेकडाउन के साथ ही यहाँ पे इस मोमेंटम को सिंगल कैंडल में कैप्चर किया होगा, जो कि मैंने भी किया है। बड़ा मोमेंटम नहीं मिला। अगर मार्केट यहाँ पे 480 जो सपोर्ट था इसको भी आप मेजर सपोर्ट ही बोल सकते थे, अदरवाइज ये जो टू डेज का प्रीवियस टू डेज का जो सपोर्ट था ये सपोर्ट यहाँ पे था। जैसे ब्रेकडाउन किया मार्केट में मोमेंटम मॉर्निंग आवर में ओपनिंग कैंडल में वॉलेटिलिटी काफ़ी ज़्यादा होती है, मोमेंटम भी बहुत फास्ट यहाँ पे देखने को मिला, लेकिन सिंगल कैंडल ही किसी को एक्सपेक्टेशन नहीं था कि ये जो गैप होगा उस गैप को फर्स्ट कैंडल फिल कर लेगा। लेकिन जैसे फिल कर लिया अब मार्केट यहाँ पे सस्टेन करने लगा। देखो अगर इसको कंटिन्यू ब्रेकडाउन कर देता तो यहाँ से एक सॉलिड मोमेंटम हम लोग को अगेन देखना ही, मतलब यहाँ से मिलता ही मिलता, ये नहीं का कोई चांसेस नहीं था। लेकिन जैसे ही मार्केट इस लेवल को सस्टेन करने लगा, मतलब होल्ड करने लगा, यहां से देखिए अपसाइड ये कैंडल जो है सेकेंड कैंडल लगाया। अब यहां पर जो लोग सेल किया होगा, अगर आपने देखा होगा मैंने भी सेल किया था, मतलब पुट साइड को बाय किया था, यहां से यहां तक मैं सिर्फ ये इसी कैंडल में ओपनिंग कैंडल में मुझे 40 टू 50 पॉइंट का मोमेंटम यहां पे सिर्फ मिल गया इस सपोर्ट लेवल तक। मेरे दिमाग में कहीं ना कहीं था कि अगर इस सपोर्ट लेवल को होल्ड कर लिया और ब्रेकडाउन नहीं किया तो यहां से बड़ा मोमेंटम हम लोग को नहीं मिलेगा। और यही चीजें यहां पे देखिए कंटिन्यू क्या किया, 4 टू 5 कैंडल यहां पे होल्ड कर लिया। अब इसको अगर 5 मिनट के टाइम फ्रेम में अगर आप जाएंगे और यहाँ पे देखेंगे तो आपको लगेगा कि यहाँ पे 4 टू 5 मिनट के कैंडल में जो है ना आपको एक मोमेंटम यहाँ पे बड़ा सा देखने को मिलता अगर इस लेवल को ब्रेकडाउन करता। लेकिन मार्केट होल्ड नहीं किया, 4 टू 5 कैंडल क्या किया, बॉक्स टाइप से यहाँ पे बना दिया। और बॉक्स strategy मैंने ऑलरेडी आप लोग को काफी अच्छे तरीका से बताया है। मैंने जब मार्केट ये वाला कंडीशन यहाँ पे फॉलो कर रहा था तो मैंने आप लोग को बताया था कि एन पैटर्न का कुछ सिनारियो यहाँ पे बना हुआ है। मैंने स्क्रीनशॉट के साथ आपको TELEGRAM पर भी लगाया था, लेकिन ये एन पैटर्न को वैलिड ही नहीं किया, यहाँ से नीचे ब्रेकडाउन किया ही नहीं। तो जब एन पैटर्न यहाँ पे कंप्लीटली वैलिड ही नहीं हुआ तो इसको इग्नोर कर देना है। और जैसे देखिए फिर मार्केट इसको ब्रेकआउट करके ऊपर यहाँ पे ब्रेकआउट कर दिया, तो गाइज इस लेवल पे ही हम लोग ने बाय किया था। आपको मैं बता दूं सेम एज इट इज इसी लेवल पे इसी टाइमिंग पे हर जगह मैंने फ्री TELEGRAM चैनल में, मैंने प्रीमियम ग्रुप में, मैंने एडवांस जो ग्रुप है मेरा उस ग्रुप में, सारे ग्रुप में एक ही टाइमिंग पे एक ही टाइम का कॉल मैंने दिया था और विद इन फाइव मिनट आप जाके देखो, पाँच से दस मिनट मुश्किल से मुझे लगता है कि लिया होगा, हंड्रेड पॉइंट देने में पाँच से दस मिनट लिया होगा। और टोटल तो टू हंड्रेड, थ्री हंड्रेड कितना दिया बाद में मैंने अपडेट भी करना छोड़ दिया, लेकिन पाँच से दस मिनट के अंदर वहां पे हंड्रेड पॉइंट डन कर दिया। अब गाइज आपको पाँच से दस मिनट में पूरा मार्केट आज आप देख लो, अगर option बायर के अकॉर्डिंग देखेंगे तो यहां से जो मोमेंटम ये वाला कैच हुआ है option बाइंग करके सी साइड में, इसके बाद होल डे मार्केट साइडवेज हो गया। nifty का expiry था वो अगर इस टाइप का मार्केट मोमेंटम कर रहा है तो आप सोचो कि उस इस टाइप के मोमेंटम में option बायर के लिए कितना डिफिकल्ट होता है प्रॉफिट बनाना। वहां पे मैक्सिमम लोग लूज किया होगा expiry को लेके, लेकिन वहीं पे अगर आपने banknifty को ट्रेड किया होगा तो काफी अच्छा मोमेंटम यहां पे गेन किया होगा। मॉर्निंग आवर में एक मोमेंटम यहां पे मिला होगा। और इस चीज को मैं इसलिए बता रहा हूं कि आप लोग पूछते हो, बहुत लोग को देखना भी रहता है कि मैंने किस बेसिस पे कॉल दिया हूं फ्री TELEGRAM में, कैसे मैंने गेन किया है, तो वो यही ब्रेकआउट था जो हमारा यहां पे बॉक्स strategy के अकॉर्डिंग था। और बॉक्स strategy किसे कहते हैं ये ऑलरेडी मैंने video बना के अपने यूट्यूब चैनल में दे दिया हूं, जरूर देखिएगा। TELEGRAM चैनल में भी मैंने वहां पे दिया हुआ है। तो ये वाला आपको गेन हो गया। अब फ्री TELEGRAM चैनल का लिंक आपको इसी video के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहां से ज्वाइन कर लीजिए और डेली बेसिस पे वहां पे learning एंड earning आप live कर सकते हैं। और गाइज बात रही प्रीमियम ग्रुप की, प्रीमियम ग्रुप में जो मैंने सॉलिड ये दो कॉल पुट वाली, ये वाली और सी यहां पर दो कॉल जो मैंने दिया था, ये भी बहुत शानदार, लगभग मोर देन 200 प्लस पॉइंट वहां पे डन किया है। अब यहाँ पे जुड़ने के बहुत सारे लोग प्रीमियम का नाम सुनते ही यहाँ पे मतलब सोचने लगते हैं क्या होगा कैसे होगा। गाइज कोई चार्जेज नहीं है, सारे चीजें फ्री में है, बस आपको एक छोटा सा काम करना होता है, मेरे लिंक से डीमैट अकाउंट ओपन करना होता है। लिंक आपको इसी video के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा और वहां पे मुझे TELEGRAM पे कॉन्टैक्ट कर सकते हैं, वहां पे आपको प्राइवेट TELEGRAM चैनल में ऐड किया जाएगा, जहां पे लाइफ टाइम के लिए ऐड किया जाएगा, कोई चार्जेज भी नहीं लगेगा और live मार्केट के सारे अपडेट भी वहां पे मिल जाएंगे। इवन मैं ट्रेनिंग अगर स्टार्ट करता हूं तो वो भी आपको फ्री में मिल जाएंगे। तो इतना सारे चीजें आपको कोई भी बंदा पूरे यूट्यूब पे फ्री में नहीं दे सकता है, मैंने ऑलरेडी सबको देख रखा है। तो गाइज अगर आप ज्वाइन करना चाहते हैं, जुड़ना चाहते हैं तो video के डिस्क्रिप्शन में जरूर चेकआउट कीजिए, सारे लिंक मिल जाएगा, अकाउंट ओपन करके वहां पे कॉन्टेक्ट कर सकते हैं। और याद रहिए ये बहुत कम टाइम के लिए ये ऑफर है, जैसे एंड होगा तो सेम चीजें के लिए आपको पे करना होगा और वो चार्जेज आपको TELEGRAM पे सारी चीजें डिटेल में बताया जाएगा, लेकिन अभी ये फ्री है तो इस बेनिफिट को जरूर लें। अब हम लोग बात करते हैं कल क्या करने वाला है। देखिए आज फ्राइडे ऑलरेडी, थर्सडे ऑलरेडी यहाँ पे बीत गया, एक दिन बचा हुआ है। अब आपको प्रीमियम यहाँ पे थोड़ा सा बड़ा मिलेगा। बड़ा इसलिए कि आज ही आपने देखा होगा new contract new weekly expiry यहाँ पे ऐड हुआ होगा banknifty का, कल nifty का भी हो जाएगा। तो मोमेंटम आपको बड़ा, एक तो प्रीमियम बड़ा मिलेगा, मोमेंटम भी कम मिल सकता है। अब देखो यहाँ पे प्रीवियस टू डेज से तो ऑलरेडी मार्केट इस रेंज में था ही, आज यहाँ पे ब्रेकडाउन भी किया तो ये मोमेंटम छोटा सा मोमेंटम दिया, लेकिन इस लेवल को कंप्लीटली ये जो 480 है इस लेवल को ब्रेकडाउन नहीं कर किया, ओनली यहाँ पे गैप को फिल किया और मार्केट सस्टेन करके ऊपर चला गया। ऊपर मतलब कि ऐसा नहीं कि बहुत बड़ा मोमेंटम, ऊपर मतलब कि जो रेंज प्रीवियसली यहाँ पे मोमेंटम कर रहा था सेम रेंज में आ गया। अब ये फिर से एक कंफ्यूजन क्रिएट कर दिया कि मार्केट क्या होगा। और मैं एक आपको बहुत इंपॉर्टेंट चीज बताना चाहूंगा, यहां से लेके यहां से ये जो मोमेंटम आप देखिए किया हुआ है, ये मोमेंटम देखिए कितना, मतलब सारे कैंडल में लगता है कि वॉल्यूम ही नहीं है। ये एक तरह से बिल्कुल बॉक्स टाइप से आपको फिर से बनता हुआ दिख रहा है। और एक भी कैंडल में देखिए, चाहे वो ग्रीन हो या रेड हो, किसी भी कैंडल में वॉल्यूम कंप्लीटली नहीं है, इस टाइप का कोई भी कैंडल नहीं है जहां से ये डिसाइड हो पाए कि मार्केट अप साइड जाएगा या फिर डाउन साइड जाएगा, क्योंकि ग्रीन और रेड कैंडल सारे कैंडल या तो डोजी है या हैमर है या फिर निग्लिजिबल है, बिल्कुल जिसमें वॉल्यूम ही नहीं है। तो ऐसे कंडीशन में हम लोग को थोड़ा सा option as a option buyer हम लोग को स्ट्रिक्ट रहना पड़ेगा, रूल बेस्ड रहना पड़ेगा। जब तक लेवल ब्रेकआउट या ब्रेकडाउन नहीं होता है हमको पेशेंसली वेट एंड वॉच ही करना होता है, क्योंकि option बायर थोड़ा सा भी गलती किए तो एक वीक, एक साल, दो साल, कितना दिन का प्रॉफिट एक झटके में ले लेगा, किसी को पता भी नहीं चलेगा और पूरा अकाउंट भी आपको जीरो हो जाएगा। इसीलिए जितना ज्यादा डिसिप्लिन आप रहते हैं उतना बेटर है। एक दिन नहीं भी करेंगे trading तो चलेगा गाइज, लेकिन कैपिटल सेव करना और राइट ट्रेड में एंट्री करना with proper risk and reward, तब जाके आपको एक अच्छी प्रॉफिट यहाँ पे गेन हो सकता है। गाइस, अगर कल के अकॉर्डिंग यहाँ पे देखते हैं हम लोग एज ए नॉर्मल अगर मार्केट यहाँ पे ओपन होता है तो हमको लगता है कि यही वाला बॉक्स आपको इस तरीका से और एक्सटेंड हो जाएगा, और लेकिन 650 अगेन अगर इस लेवल को ब्रेकडाउन करता है तो मैं फिर से बोलूंगा ये लेवल एक रिस्की trader के लिए है। रिस्की trader यहाँ पे ब्रेकडाउन कैंडल, मतलब जो कैंडल ओपनिंग होता है, जैसे ये वाला कैंडल है, ओपनिंग कैंडल के साथ आप सेल कर सकते हैं थोड़ा बहुत रिस्क लेके। टारगेट पहले तो यही वाला रहेगा 480, लेकिन as a safe trader 480 के नीचे मार्केट को क्रॉस डाउन करने दीजिए, यहाँ पे होल्ड करने दीजिए। अगर मार्केट यहाँ पे सस्टेन कर जाता है ना तो फिर से आपको यहाँ से पैनिक सेलिंग देखने को मिलेगा और बहुत बड़ा रैली मिलेगा। मतलब यहां तक टारगेट एटलीस्ट आप लोग को देना चाहिए, लेकिन जब तक इस लेवल को ब्रेकडाउन नहीं करता है सेलिंग प्रेशर यहां से नहीं आएगा, क्योंकि ऑलरेडी मार्केट आज देखिए इस लेवल को ऑलमोस्ट टच करके यहां से रिटर्न किया हुआ है। तो कहीं ना कहीं यहां पे बायर्स होगा और ये बायर्स काफी स्ट्रांग होगा जो मार्केट में इतना बड़ा पैनिक सेलिंग को यहां से ऊपर लेके चला गया, समझ रहे हो ना आप। तो इस लेवल को ब्रेकडाउन करना जरूरी है, अदरवाइज इस रेंज में मोमेंटम करता है तो आप wait what wait and wait and watch कीजिए। यहाँ पे अगर आप कुछ भी गलती करते हैं आपके प्रीमियम डीके होगा, लॉसेस होना फिक्स है, और 230 के ऊपर निकल जाता है तो हम लोग यहाँ पे बाय के बारे में सोचेंगे। टारगेट 1% 2% रहेगा। गाइस कभी-कभी गैप अप या गैप डाउन हो जाता है, आपने अक्सर देखा होगा।
उस कंडीशन में हम लोग नया जो लेवल, जैसे कि यहाँ पे ओपन हो गया गैप डाउन, तो ये वाला लेवल और ये वाला लेवल दोनों हमारे लिए काम करेगा। और वहां पे एज ए प्राइस सेक्शन हमको देखना होता है, जैसे गैप अप या गैप डाउन होता है, नॉर्मल ओपन होता है उसके लिए यही लेवल आप लोग के लिए सफिशियंट है। गैप अप या गैप डाउन में सिर्फ हम लोग को देखना होता है किस लेवल के बीच में मार्केट ओपन हो रहा है, उसके अकॉर्डिंग हम लोग फॉलो करते हैं, राइट। यहाँ पे nifty देखिए काफी कमाल का मोमेंटम किया, आप लोग को थोड़ा बहुत सस्पेंस तो किया है। मैंने आपको क्लियर वर्ड में बोला था यहां पे ट्रेंड लाइन को ब्रेकडाउन करता भी है तो भी आपको वेट करना चाहिए प्रॉपर इस सपोर्ट लेवल का ब्रेकडाउन करने का। और देखिए banknifty वहां पे ब्रेकडाउन कर दिया था, लेकिन एक नीचे वाला सपोर्ट को सस्टेन कर गया। यहां पे nifty देखिए ब्रेकडाउन किया ही नहीं। एक मैंने रेफरेंस लेवल यहां पे ड्रॉ किया था, उस लेवल को तो ब्रेकडाउन करने के साथ ही मार्केट यहां तक आ गया। रेफरेंस लेवल का कोई वैल्यू नहीं है, मैंने ऑलरेडी आप लोग को डिस्कशन किया था, लेकिन ये सपोर्ट है ना, इस सपोर्ट को यहां पे ब्रेकडाउन नहीं कर पाया, इसीलिए banknifty भी यहां पर आया और यहीं से मार्केट सस्टेन कर गया। अगर nifty ब्रेकडाउन कर देता तो banknifty को कोई बचा नहीं सकता था वहां पे क्रैश होने से, कोई नहीं। तो हो सकता है ये मौका आपको कल या फिर मंडे को देखने को मिल ही जाएगा, तो कोई बड़ी बात नहीं है। अब देखिए यहाँ पे कंडीशन क्या है, प्रीवियस अगर टू डेज की बात करें banknifty में, जो कंडीशन banknifty इस तरीका से टॉप लेवल पे सस्टेन किया था, होल्ड किया था, सेम चीजें अब देखिए यहाँ पे nifty कर रहा है। इसका मतलब है कि banknifty का तो कहानी तमाम ही है, मतलब वो अपना जितना मोमेंटम करना था टॉप लेवल पे वो कर चुका है। अब nifty भी यहाँ पे एटलीस्ट टू डेज जो है ना इस रेंज में मोमेंटम ऑलरेडी कर चुका है। तो अब जो लास्ट कंडीशन यहाँ पे बचा हुआ है, एज ए नॉर्मल यहाँ पे अगर मार्केट ओपन होता है इस रेंज में अगेन मोमेंटम करना स्टार्ट करता है, तो गाइज यहां पर तो मैं बोलूंगा छोटा छोटा ट्रेड ले सकते हैं। जैसे यहां पे आज इनिशिएट किया होगा, यहां पे बुक किया होगा, इसके बाद मार्केट फुल्ली साइडवेज हो गया, यहां पे कोई ट्रेड ही जनरेट नहीं कर सकते हैं। तो छोटा छोटा ट्रेड इस रेंज में कर सकते हैं, लेकिन बड़े मोमेंटम के लिए जब तक 960 के ऊपर ब्रेकआउट नहीं करता है तब बाय के लिए भी नहीं जा सकते हैं। लेकिन अगर सस्टेन कर जाता है तो यहां पे 21,000 और 21,050 या 100 आप यहां पे जा सकते हैं फर्स्ट एंड सेकेंड टारगेट। लेकिन गाइज अगर मैं बोलूंगा यहां पे डाउन साइड के लिए 850 के नीचे निकलता है मार्केट सस्टेन कर जाता है, तो यहां से पैनिक सेलिंग आने की संभावना काफी ज्यादा है, क्योंकि इस टाइप की कंडीशन में banknifty भी अपना लो को ब्रेक करेगा जो वहां पे रेंज सपोर्ट है, और ब्रेकडाउन करने के साथ वहां भी पैनिक सेलिंग आएगा, यहां भी मतलब दोनों का डायरेक्शन भी सेम हो जाएगा banknifty और nifty. फिर तो इसको, अ, मतलब कोई बचा ही नहीं सकता, क्या ही बोलूं मैं, यहां से बहुत बड़ा मोमेंटम, अ, आ सकता है, एक पैनिक सेलिंग आ सकता है, आपको ये सारे टारगेट देखने को मिल सकता है, ठीक है। तो गाइज अगर दोनों का मोमेंटम सेम होता है तब तो मैं बोलूंगा विदाउट एनी हेजिटेशन आराम से सेल कर सकते हैं। अब यहां पे देखिए ये है अपोलो हॉस्पिटल, यहां पे ये कुछ प्रीवियस मैंने आप लोगों को लेवल बताया था, अब मैं थोड़ा सा चेंज किया हूं। मार्केट यहां से जब ओपन होके देखिए ये one way momentum up side का दिया है। अब क्या कंडीशन है, यहाँ पे एक से दो दिन ऑलरेडी यहाँ पे होल्ड कर चुका है और धीरे धीरे मार्केट यहाँ पे trending डाउन कर रहा है। आज भी देखिए यहाँ पे ओपन हुआ, यहाँ से डाउन आया है। तो अब आपको क्या लग रहा है, ये जो लेवल है यहाँ पर, ये सपोर्ट लेवल यहाँ तक मार्केट आना चाहिए या फिर यहाँ से रिटर्निंग अप साइड जाना चाहिए। यहाँ पे अभी मार्केट क्लोजिंग है, ठीक है। अभी आप लोग ने पूरा सिनारियो यहाँ पे अपोलो हॉस्पिटल का देख लिया। अब मैं थोड़ा सा चार्ट को बड़ा करता हूं और मैं आपको समझाता हूं, समझाता नहीं हूं, ये आप लोग को देखना पड़ेगा, आप लोग को यहां पे सोचना पड़ेगा, बताना पड़ेगा मुझे कमेंट में। जैसे प्रीवियस डे आपने बताया था, बहुत खूबसूरत जवाब था बहुत लोगों का। आज आप लोग मैच करना है कि आपके अकॉर्डिंग हुआ या नहीं हुआ है। मैंने जैसा बताया था उसके अकॉर्डिंग क्या लेवल था, कैसे था। आज भी देखिए कहीं ना कहीं सेम सिनारियो यहां पे बना हुआ है। ये वाला इंक्लाइन ट्रायंगल पैटर्न जो डिसेंडिंग ट्रेंड में है, यहां से मतलब डाउन ट्रेंड में है। कल के अकॉर्डिंग मार्केट क्या करेगा, ये जो दो लेवल देख रहे हैं five four six five, five double four three, ये दोनों लेवल के बीच में मार्केट काफी देर तक यहां पे सस्टेन किया है। कंडीशन एक है कि यहां पे राउंडिंग बॉटम यहां पे मार्केट लगाया हुआ है, देख रहे हैं आप, इसको राउंडिंग बॉटम बोलते हैं। अगर राउंड ऊपर से ऐसे आता है तो इसको राउंडिंग टॉप बोलते हैं। ये सब चार्ट पैटर्न है, मैं ऑलरेडी सारी चीजें बता चुका हूं, जो चीजें मैं बता चुका हूं उसी चीजों का बातें करता हूं मैं ओनली, ठीक है। ये चार्ट पैटर्न है, राउंडिंग बॉटम बना हुआ है। क्या लगता है मार्केट को यहां तक जो सपोर्ट है इस सपोर्ट को मैच करना चाहिए यहां पे आके, या फिर कुछ यहीं पे सस्टेन करके इस तरीका से ऊपर जाना चाहिए। अगर ऊपर जाना चाहिए तो ये लेवल जो आपको दिए हैं ये डन होगा, अदरवाइज अगर नीचे यहां से जाता है तो आपके लिए ये सारे लेवल रहेंगे, आपको डन करेगा। तो आपका यहां पे क्या व्यू है अपोलो हॉस्पिटल में, मार्केट बाय साइड जाएगा या फिर सेल साइड जाएगा या फिर अप साइड जाएगा तो ट्रैप करने के लिए जाएगा, मतलब क्या क्या कंडीशन हो सकता है, क्या बाइंग लेवल हो सकता है, क्या सपोर्ट रेजिस्टेंस कैसे मैच कर सकता है, क्या प्रॉपर ब्रेकआउट या ब्रेकडाउन हो सकता है। आप लोग इसको प्रॉपरली एक एज ए होमवर्क की तरह आप कमेंट बॉक्स में बताइए, मैं वहां पे देखता हूं आपका व्यू क्या है, सही है या गलत है, मैं प्रॉपर रिस्पॉन्स करूंगा। और गाइज video पसंद आए तो video को लाइक एंड शेयर जरूर कीजिएगा, चैनल में नहीं हो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। मिलते हैं इसी तरीका से एक नेक्स्ट video में। Thank you so much for your love and support.